हेलो फ्रेंद्स वेलकम बैक टू माइ चैनल मैं बानी जे आपके लिए एक ऐसा नुस्का लेकर आई हूं जिसके सेवन से आप अपना वेट लॉस कर सकते हैं जी हाँ दोस्तो ना चाते हुए भी हमारे पेट के उपर चरबी आ जाती है जो कि हमारे सई खान पान ना होने के वज़े से होता है दोस्तो अगर आप बहुत जादा फास फूड या फिर तली हुई चीजों का सेवन करते हैं तो हमारा पेट भार आ जाता है अगर हमारा पेट एक बार भार आ जाए तो उसे अंदर करने में हमें बहुत जादा परिशानी होती है जैसे कि अपने पेट को अंदर करने के लिए कई लोग एक्सेसाइज करते हैं जिन जाते हैं, जॉगिंग करते हैं लेकिन दोस्तों इन सब चीजों को करने के बाद भी अगर आपका पेट अंदर नहीं गया हो तो आप परेशान ना हो ये आज का जो वीडियो है वो आपके लिए है आप घर बैठे आपका पेट अंदर कर सकते हो वो भी साथ दिनों के अंदर जी हां दोस्तों आप इसे साथ दिनों तक इस्तमाल कीजे और आप खुद देखेंगे कि आपकी पेट की चर भी आपको पिगलती हुई दिखेगी दोस्तों ये नुसका बहुत ही साता कारगर है सिर्फ और सिर्फ तीन चीजों की इस्तमाल से हमने ये नुसके को तैयार किया है जो कि हर किसी के घर में आसा दोस्तों इसे बनाने के लिए आपको करीबनगी को सात लशूम लेनी है और आपको इसे तवे में ação क्रांजिय ए फिर फानमें हलका सेख लेना है दोस्तों आपको नसुन को तवे में या फिर पैनमें डालेना है बिना किसी टेल चीज के मदद के आपको सिर्फ लसुन को ड इसका सेवन करने के लिए सबसे पहले हमें एक गलास गरम पानी यानि की गुन-गुना पानी लेना होगा इस तरीके से तो दोस्तो अब इस गुन-गुने पानी में हमें करीबन एक चमच जीरा पाउडर लेना होगा तो दोस्तो इस तरीके से अगर आपके घर में जीरा है तो तरीके से गुंगुले पानी में मिक्स कर लीजे इस तरीके से तो दोस्तों अभी आपको सेवन कब और कैसे करना है यह मैं आपको बताऊंगी आपको सुब खाली पेट एक लसून लेना है यह भुना हुआ लसून आपको लेना है और आपको इसे चबा चबा कर खा लेना है ख आपको एक एक लसुन खाना है और एक ग्लास जीरा वाला पानी पीना है जिससे कि आप देखेंगे आपका जो पेट की चरबी है आपको गलती हुए देखेगी और पहले ही हफते में दोस्तों आपको इसका रिजल्ट बहुत ही जादा बढ़िया मिलेगा आप इसे जरूर ट् यूटिव चैनल भी सब्सक्राइब कीजिए तो मैं आपको फिर से मिलूँगी एक नए अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई फ्रेंड्स टेक एर स्टेए फिट एंड स्टेए हेल्दी